Confidence and hard work, confidence and hard work is the best medicine to kill the disease called failure. देखो यहाँ कोविड की बात नहीं कर रहे हैं हम लोग, यहाँ फेलियर की बात कर रहे हैं। लाइफ में अक्सर ऐसा होता है कि फेलियर्स तो मतलब वो वैसा वाला है ना कि पहली सीढ़ी चढ़ी, लो भाई फेल हो गए, तो फेल हो गए तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम आगे कुछ काम करेंगे ही नहीं। अब पहली सीढ़ी पे ही फेल हो गए ना, तो यहाँ सक्सेस तक पहुंचेंगे कैसे? तो यहाँ पे ये थॉट जो है इनका वो ये कहता है कि अगर आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा है, अगर आप हार्ड वर्क करते हो विद योर स्मार्ट वर्क, तो डेफिनेटली आपका जो फेलियर है आप उसको खत्म कर सकते हैं। It will make us a successful person. और अगर आपके अंदर ये दो चीज़ें हैं, दो क्वालिटी हैं, तो आपको सक्सेसफुल होने से दुनिया में कोई भी नहीं रोक सकता। देखो दोस्त यार तो होते ही होते हैं, राइट, लेकिन कई बार ऐसा होता है ना कि जब हमारे साथ फेलियर आता है तो हमारे घर वाले तो सुनाते ही सुनाते हैं, लेकिन दोस्त यार भी बड़े मजे लेते हैं। अब इन चीज़ों से बाहर निकल के किस तरीके से पॉजिटिविटी के साथ आपको आगे बढ़ना है, ये चीज़ आपको सिखाया जाता है इस थॉट के द्वारा, ठीक है।